नमस्कार दोस्तों, सच हमेशा कड़वा होता है, जी हाँ दोस्तों, सच्चाई जो होती है, वो हमेशा सबको कड़वी लगती है, इस बात को और बेतर तरीके किसे समझने के लिए आप इस क्लिप को देख सकते हैं कड़ा कि अधिए लगती highlight मिलेगी मैं अधिमुल रहा हूँ, वह इताली में रिपोर्ट वेजेगी देखिए, जहां पर मैने एक सरकार बना लिए वहां पर grindu संतों को मिर वह रही और वहां से वाह का यही मिलेगी सिक व धेक्रमदिय दक्रमदृ गामान अक्टान के ड जिससे उनको मिर्ची लग गई और साथ साथ सभी कॉंग्रेसियों को भी मिर्ची लग गई वो इसलिए क्योंकि सच हमेशा करवा बुता है और इसी के चलते कॉंग्रेसी गुंडल में अग्मा गोस्वामी जी और उनकी धर्म पतनी के ऊपर हमले कर दी है इस बात को समयने के के लिए आप एक लिए इस बात को समझे एक लिए आप इस बात को समझे एक है तो Convention come to the right, when I entered my building, when I suddenly got out I inspected the car, by my wife we came out of the car to my security persons took another fifteen Oooh I would say five minutes to reach my building. They they reached the parking lot of my building and I asked them what what happened and who with these people and they said to me that the word that were people other ये वहीं फरन्स वोर्cules that they had been sent to attack me and YouBP report who said they had tailed me and they were given instructions by their higher-ups to attack me to teach me a lesson. So I just want to tell you Sonia Gandhi that you're the biggest coward in this country right now. You Sonia Gandhi tried to carry out an attack on me when I was driving back from work. you know the questions I have asked you are absolutely appropriate you have no guts to face me my questions against you will increase the questions I'm asking you are legitimate questions you tried to attack me you tried to attack my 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 wife you are trying to attack both of us while we were coming back and I will hold you personally responsible for any consequences of any attack for on me I'm gonna take a look at the point of the future of the family and the family and the चले सरी बाद यह वहाँ से शुरू हुई जब पालघर में दो संद्रीतों कि दर्धनाख कर दी गई जी हां दोस्तों पालघर में दो संद्रीतों की, ड्राइवर की दर्दनात तरीके से हत्या कर दी गई और डिवेट के चलते अर्णोगोस्वामी जी ने सोनिया गांधी जी को एंटिनो माईनो कर दिया इस पर कॉंग्रेस के राहुल गांधी, सोनिया गांधी और अर्मी कॉंग्रेसी कारिकर्थाओं को मिर्ची लग गई जो राहुल गांधी मोदी जी को मौत का सौधा अगर चौकिदार चोर है, चाय वाला हिटलर वाले सब्द कहने से नहीं ठकते थे वो अर्णोगोस्वामी जी द्वारा सिर्फ सोनिया गांधी को एंटिनो माईनो कहने पर बुरा मान दे अगर अर्णोगोस्वामी जी के उपर केस होता है तो आप पेसक करें लेकिन सबसे पहले आप आओ गांधी जी के खिलाफ एक्सन लीजिए, सोनिया गांधी जी के खिलाफ पुली जी जो कि हमारे देश के प्रधामंत्री नरेद्र मोदी जी के खिलाफ आप अत्ती जनक फा जरूर करें और जो भी भाई हमारे इस वीडियो को फेस्बूक पे देख रहें हो वो हमारे यूट्यूब चैनल आरे सब्डेट को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो भी भाई हमारे इस चैनल पर नहीं हो कि भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं मिलते हैं अगले व